हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है निमित कंप्यूटर्स। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम break, line number and hyphenation option को डिस्कस करने वाले हैं। तो ब्रेक को दोस्तों हिंदी में बोलते हैं तोड़ना, अलग करना। तो ब्रेक के अंदर बेसिकली आपको दो तरह के ऑप्शन मिलते हैं। पहला यहाँ पे होता है पेज ब्रेक और दूसरा यहाँ पे आपको मिलता है सेक्शन ब्रेक। तो पेज ब्रेक में पहला यहाँ पे दोस्तों पेज, जो कि पेज को ब्रेक करता है, दूसरा कॉलम जो कि कॉलम को ब्रेक करता है, और तीसरा यहाँ पे होता है text wrapping जो कि लाइन को ब्रेक करता है। तो शुरुआत करते हैं पहले ऑप्शन से जो कि पेज को ब्रेक करता है। तो जैसे दोस्तों जैसे मैंने यहाँ पे एक डॉक्यूमेंट तैयार किया हुआ है, यहाँ पे मेरा चैप्टर वन है, उसके नीचे मेरा चैप्टर टू है और यहाँ सबसे नीचे मेरा चैप्टर थ्री है। तो यहाँ पे मैंने तीन चैप्टर जैसे बनाए हुए हैं। अब जैसे ये जो मेरा चैप्टर टू है, मुझे इसको यहाँ से ब्रेक करना है, मतलब कि मुझे इसको नेक्स्ट पेज पे रखना है। तो आपने क्या करना है, आगे क्लिक करना है और फिर ब्रेक में जाके जो है यहाँ से पेज पे क्लिक कर देना है। तो आप देख सकते हैं ये आपका नेक्स्ट पेज पे चला गया है। ओके दोस्तों, अब इसको वापस अगर ऊपर लेके जाना है तो आपको यहाँ पे बैक स्पेस का बटन दबाना है, एक बार, दो बार, मतलब दो बार आपको बैक स्पेस का बटन दबाना है। ओके दोस्तों, तो ब्रेक के अंदर जो ये पेज है दोस्तों और इंसर्ट के अंदर जो आपने ये पेज ब्रेक पड़ा था, तो यहाँ पे ये दोनों ऑप्शन सेम है। आप चाहे तो इस पर क्लिक करके भी जो है इसको नेक्स्ट पेज पे कर सकते हैं। ऊपर ले जाने के लिए वही अपना बैक स्पेस। ओके दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे आपका कॉलम, ये कॉलम को ब्रेक करता है। तो पहले इसके लिए आपको कॉलम बनाने होंगे। तो जैसे मैं यहाँ नीचे मैं कॉलम बना देता हूँ। सपोज कि मैंने यहाँ पे क्लिक करके एंटर प्रेस किया तो जो मेरा कर्सर है वो नीचे आ गया। ओके, तो उस कॉलम बनाने के लिए दोस्तों आपको कॉलम पे क्लिक करना है और फिर यहाँ से मोर कॉलम पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे होता है नंबर ऑफ कॉलम्स, मतलब कितने कॉलम्स आप बनाना चाहते हैं, तो मैंने यहाँ पे थ्री टाइप कर दिया। उसके बाद नीचे होता है अप्लाई टू, मतलब आपने पूरे डॉक्यूमेंट को तीन कॉलम में करना है या फिर जहाँ पे आपका कर्सर रखा है वहां से आपको तीन कॉलम में करना है। तो मैंने यहाँ से दिस पॉइंट फॉरवर्ड लिया, मतलब जहाँ पे मेरा कर्सर रखा है वहां से मुझे इसको तीन कॉलम में करना है। तो आप रूलर को देख के समझ सकते हैं कि ये आपका यहाँ से तीन कॉलम में डिवाइड हो चुका है। अगर आप ऊपर क्लिक करते हैं तो ये आपको पता चलता है कि एक कॉलम है, नीचे क्लिक किया तो पता चला कि ये आपका तीन कॉलम है यहाँ से। तो अगर ये रूलर यहाँ पे नहीं है दोस्तों तो आप व्यू में जाना और यहाँ से अगर आप रूलर पे क्लिक कर देंगे तो रूलर आपको यहाँ पे दिखाई देना लग जाएगा। ओके दोस्तों, तो अभी जो मैं काम करूँ मेरा कौन से कॉलम पे है, फर्स्ट कॉलम पे हो रहा है। मान लो मेरे को सेकंड कॉलम में कुछ काम करना है तो फिर ऐसे पॉसिबल नहीं है कि आप यहाँ क्लिक करके या डबल क्लिक करके इस तरह से काम कर सके, इस तरह से पॉसिबल नहीं है। तो उसके लिए हमें क्या करना है, ब्रेक में जाना है और यहाँ से कॉलम पे क्लिक करना है। तो अब आप देख सकते हैं अब जो हमारा कर्सर है वो सेकंड कॉलम में आ गया। उसी तरह दोस्तों अगर आपने थर्ड कॉलम में कुछ काम करना है तो आपको दोबारा ब्रेक में जाना होगा और यहाँ से कॉलम पे क्लिक करना है। तो अब जो हमारा कर्सर है वो थर्ड कॉलम पे आ गया। और एक बार कॉलम ब्रेक होने के बाद फिर आप किसी भी कॉलम पे वहां क्लिक करके काम कर सकते हो, क्योंकि अभी क्या ब्रेक हो चुके हैं, टूट चुके हैं। ओके दोस्तों, तो अगर आपने वापस यहाँ से फर्स्ट कॉलम पे काम करना है तो आप दोबारा कॉलम में जाएंगे, मोर कॉलम में जाएंगे और यहाँ से आपको थ्री की जगह वन लिख के और उसके बाद ये जो नीचे अप्लाई टू है इसकी जगह आपने यहाँ पे दिस पॉइंट फॉरवर्ड लेना, मतलब कि जहां से मेरा कर्सर है अब उसके आगे से मुझे अब एक कॉलम में करना है काम। तो रूलर को देख के समझ सकते हैं कि अब आपका ये एक कॉलम हो चुका है दोस्तों। ओके दोस्तों, आगे बढ़ते हैं।
तो कॉलम का बस इतना ही काम होता है। ये जो कॉलम है इसका बस इतना ही काम है कि पहले यहाँ से आपको कॉलम बनाने पड़ेंगे, तभी जाके आप इस कॉलम की मदद से आप सेकंड या थर्ड कॉलम में काम कर सकते हैं दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है text wrapping, ये लाइन को ब्रेक करता है। सपोज कि जैसे ये जो लाइन है मेरा, ये जो व्हेन यू क्रिएट वाला जो ये मेरा लाइन है, मुझे इसको नेक्स्ट लाइन से शुरू करना है। तो अगर मैं इसके आगे क्लिक करके एंटर प्रेस कर देता हूँ तो ये पैराग्राफ बना देता है। आप चाहे तो तीन बार क्लिक करके देख सकते हैं। जैसे मैंने इस, इस पैराग्राफ के ऊपर तीन बार क्लिक किया तो आप देख सकते हैं ये पैराग्राफ एक सिलेक्ट हो गया। यहाँ पे तीन बार क्लिक किया तो पता चला कि एक दूसरा पैराग्राफ है। तो मतलब क्या है कि एंटर करने से क्या हुआ कि इसने इसको एक पैराग्राफ बना दिया है। बट मैं चाहता हूँ कि भाई इसको पैराग्राफ न बनाए, बस मुझे इसको नेक्स्ट लाइन से शुरू करना है। पैरा मैं चाहता हूँ चैप्टर वन के मेरे तीन ही पैराग्राफ रहे, बस मुझे इसको नेक्स्ट लाइन से शुरू करना है। तो आप इसके आगे क्लिक करेंगे और ब्रेक में जाके text wrapping पे क्लिक कर देंगे तो इसने क्या इसको नेक्स्ट लाइन से शुरू किया है। आप चाहे तो तीन बार क्लिक करके देख सकते हैं कि ये एक पैराग्राफ है, ये एक दूसरा पैराग्राफ और ये हमारा एक तीसरा पैराग्राफ है। ओके दोस्तों, अब इसको वापस ऊपर लेके जाना है तो आगे क्लिक करके आपको बैक स्पेस का बटन यहाँ पे दबा देना है। ओके, तो पेज ब्रेक खत्म होने के बाद दोस्तों आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा सेक्शन ब्रेक। तो दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑप्शन है, इसको आपको थोड़ा सा ध्यान से समझना पड़ेगा और मैं भी कोशिश करूंगा इसको मैं अच्छे से समझा सकूं। तो दोस्तों सेक्शन ब्रेक का यूज करने से पहले आपको होम में जाना है और आपने इस पे क्लिक करना होगा। ये मैंने आपको, जो मैंने आपको पैराग्राफ का ऑप्शन पढ़ाया था तो उसमें मैंने आपको बताया था कि ये हिडन चीजों को दिखाता है, मतलब कि जिसको हम देख नहीं सकते उन चीजों को ये दिखाता है। तो होगा क्या कि जब हम सेक्शन ब्रेक करेंगे तो ब्रेक तो हो जाएगा, बट हमें दिखाई नहीं देगा, हमें पता नहीं चलेगा कि ब्रेक हुआ कि नहीं हुआ। तो इसके लिए मैं इसको मैंने इनेबल किया है। ओके दोस्तों, अब मैं ब्रेक में गया और पहला यहाँ पे क्या आपका नेक्स्ट पेज, सेक्शन ब्रेक में पहला यहाँ पे आपका नेक्स्ट पेज। तो जैसे ये जो मेरा चैप्टर टू है मुझे उसको नेक्स्ट पेज पे करना है, तो मैंने यहाँ पे क्लिक किया और ब्रेक में जाके मैंने नेक्स्ट पेज पे क्लिक कर दिया। तो इसने क्या है कि इसको ब्रेक कर दिया है, मतलब कि यहाँ पे जो हुआ है सेक्शन ब्रेक हुआ है। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा आ रहा है सेक्शन ब्रेक, मतलब कि यहाँ से यहाँ तक आपका एक सेक्शन है और उसके बाद यहाँ से यहाँ जहां पे लिखा है सेक्शन ब्रेक, तो आपका यहाँ से यहाँ तक ये पूरा नीचे तक एक दूसरा सेक्शन है। ओके दोस्तों, ये पूरा एक दूसरा सेक्शन है। उसी तरह अगर मैं यहाँ पे चैप्टर थ्री के आगे कर, क्लिक करके यहाँ से नेक्स्ट पेज पे क्लिक कर देता हूँ तो अब आप देख सकते हैं यहाँ पे भी जो है ये लिखा हुआ है सेक्शन ब्रेक, मतलब कि यहाँ से अब ये एक दूसरा सेक्शन है, यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा दूसरा सेक्शन है। तो अब इससे होता क्या है दोस्तों, सेक्शन ब्रेक करने से होता क्या है, तो मैं इसको जैसे जूम थोड़ा मैं कम करता हूँ, जैसे मैं यहाँ से इसको जूम कम कर रहा हूँ तो दोस्तों यहाँ पे ये क्या है कि भाई यहाँ से यहाँ तक ये आपका एक सेक्शन है, यहाँ से यहाँ तक ये आपका एक दूसरा सेक्शन है और ये आपका एक तीसरा सेक्शन है। कैसे पता चला? क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है सेक्शन ब्रेक। ओके, तब होगा क्या कि जैसे मान लो मैंने ये फर्स्ट सेक्शन पे क्लिक किया, मैंने यहाँ पे यहाँ पे मैंने क्लिक किया फर्स्ट पेज पे, और अब मैं इसमें जो भी अप्लाई करूंगा, सपोज मैं मार्जिन कम या ज्यादा कर रहा हूं तो आप देख सकते हैं सिर्फ ये इसी सेक्शन पे अप्लाई हो रहा है, बाकी सेक्शन पे अप्लाई नहीं हो रहा है।
जैसे मैं इसको मार्जिन जैसे मैं कर दिया वाइड कर दिया, तो आप देख सकते हैं इसी पे अप्लाई हो रहा है। या मैं ओरिएंटेशन इसको लैंडस्केप किया तो ये इसी पे अप्लाई हो रहा है, बाकी पे अप्लाई नहीं हो रहा है। या साइज वगैरह मैं कुछ भी दे रहा हूँ तो इसी सेक्शन पे अप्लाई हो रहा है। ओके दोस्तों, उसी तरह अगर मैं इस सेक्शन पे खड़े होके अगर मैं कुछ करता हूँ, जैसे लैंडस्केप पे क्लिक किया तो सिर्फ यही सेक्शन जो है आपका लैंडस्केप में हुआ, बाकी सेक्शन आपके लैंडस्केप में नहीं हुए। पोर्ट्रेट कर रहा हूँ तो सिर्फ यही सेक्शन आपका पोर्ट्रेट में हुआ है, बाकी सेक्शन आपके पोर्ट्रेट में नहीं हुए दोस्तों। उसी तरह जैसे मैं दोस्तों बॉर्डर दे रहा हूँ, जैसे मैं पेज बॉर्डर में गया, अभी जैसे मैं फर्स्ट सेक्शन पे मैं खड़ा हूँ, जैसे मैंने फर्स्ट सेक्शन पे क्लिक किया, उसके बाद मैं पेज बॉर्डर में गया और यहाँ से सपोज मैंने कोई बॉर्डर दे रहा हूँ, आर्ट वाला दे रहा हूँ, और यहाँ पे अप्लाई टू के अंदर अभी होल डॉक्यूमेंट लगा हुआ है, तो मतलब अगर मैं ओके करूँगा तो पूरे डॉक्यूमेंट पे अप्लाई हो जाएगा, बट मुझे सिर्फ इसको इसी सेक्शन पे ही अप्लाई करना है, तो आप दिस सेक्शन लेके आप ओके पे क्लिक कीजिए, तो आप देख सकते हैं सिर्फ इसी सेक्शन पे अप्लाई हुआ है। उसी तरह मैंने यहाँ पे क्लिक किया, उसके बाद मैं पेज बॉर्डर में गया और यहाँ से सपोज मैं कोई दूसरा बॉर्डर लेके मैंने दिस सेक्शन किया, तो आप देख सकते हैं सिर्फ ये इसी सेक्शन पे अप्लाई हुआ है। उसके बाद यहाँ पे क्लिक किया, पेज बॉर्डर में गया और यहाँ से कोई दूसरा बॉर्डर लेके मैंने ओके पे क्लिक किया, ओके से पहले यहाँ पे दिस सेक्शन, तो आप देख सकते हैं सिर्फ इसी सेक्शन पे ये अप्लाई हुआ है। तो सेक्शन करने से क्या होता है कि ये एक अलग सेक्शन हो गया है और ये अलग, मतलब कि चैप्टर टू का जो कनेक्शन है वो चैप्टर वन से अब हट चुका है और चैप्टर थ्री का जो कनेक्शन है वो, वो इन चैप्टर से हट चुका है, मतलब इनका क्या मैंने कनेक्शन हटा दिया एक दूसरे से। ओके दोस्तों, तो अब अगर आपने इस सेक्शन ब्रेक को अगर आपने हटाना है तो उसके लिए देखो आपको क्या करना होगा। आप, अब मैं थोड़ा सा इसको जूम को थोड़ा कर रहा हूँ ज्यादा। ओके, तो ये जो यहाँ पे लिखा है, ये जो आपका यहाँ पे लिखा है सेक्शन ब्रेक, आपने यहाँ पे क्लिक करना है और डिलीट का बटन यहाँ पे प्रेस करना है। तो मैंने डिलीट का बटन प्रेस किया तो आप देख सकते हैं सेक्शन ब्रेक यहाँ पे हट चुका है, मतलब ये एक में कंबाइन हो गया अब ये। उसी तरह यहाँ पे भी जो सेक्शन ब्रेक लिखा है, यहाँ पे भी मैंने क्लिक करके डिलीट का बटन प्रेस कर दिया, तो मतलब अब ये सारा एक सेक्शन हो चुका है। ओके दोस्तों, बॉर्डर हटा देता हूँ। ओके, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे आपका कंटिन्यूअस। तो कंटिन्यूअस के लिए दोस्तों आपको पहले लाइन नंबर में जाके इस ऑप्शन को जो है मुझे समझाना पड़ेगा, पहले रीस्टार्ट इस सेक्शन को, तब जाके आपको ये कंटिन्यूअस समझ में आएगा। तो अभी के लिए आप इसको रहने दें, जब मैं लाइन नंबर पढ़ाता हूँ पढ़ाऊँगा तब मैं उसमें आपको ये बताता हूँ। ओके, इसको छोड़ के आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्या है उसके बाद आपका even page and odd page. इसमें क्या होता है दोस्तों कि सपोज मैंने फर्स्ट पेज पे जैसे कवर पेज बना रखा है, तो चलो मैं इसको नेक्स्ट पेज पे कर देता हूँ। और यहाँ फर्स्ट पेज पे मैंने जैसे क्लिक किया और मैंने यहाँ पे कवर पेज ले रखा है। जैसे जैसे आपने देखा होगा कि हर किताब के पहले पन्ने पे कवर पेज बना होता है, तो कोई भी मैंने कवर पेज ले लिया सपोज। तो होता क्या है कि पहले पेज पे तो आपका कवर पेज रहता है। ओके, इसको मैं बैक स्पेस से ऊपर कर देता हूँ, बैक स्पेस। ओके, तो जैसे आपका किताबों में क्या होता है कि जैसे पहले पेज पे कवर पेज बना होता है और उसके जो पीछे वाला पेज होता है वो ब्लैंक होता है और फिर आपका नेक्स्ट पेज से मतलब तीसरे पेज से आपका जो है काम चालू हो जाता है। तो उसके लिए जो है हम यहाँ पे ओड और इवन ऑप्शन का यूज़ करते हैं। जैसे अभी आप देख सकते हैं जो चैप्टर वन है मेरा ये सेकंड पेज पे है, आप देख सकते हैं पेज टू लिखा हुआ है। अगर मैं ब्रेक में जाके यहाँ से ओड पेज पे क्लिक कर दूँगा तो अभी जो सेकंड पेज पे वो मेरा सीधा किस पेज पे चला जाएगा, थर्ड पेज पे चला जाएगा। और अगर ये मेरा थर्ड पेज पे होता तो ये चला जाता सीधा जो है फिफ्थ फाइव वाले पेज पे। तो तो यहाँ पे जैसे मैंने ये ओड पेज पे क्लिक किया तो आप देख सकते हैं ये जो है अब आपका पेज थ्री पे आ गया है। आपको यहाँ पे जो बीच में जो ब्लैंक पेज है, जो सेकंड पेज है वो दिखाई नहीं देगा, वो ब्लैंक हो गया है। मतलब कि जब आप प्रिंट निकालेंगे तो पहले पेज पे तो ये कवर पेज आएगा और दूसरा पेज आपका ब्लैंक रहेगा और फिर आपके तीसरे पेज से चैप्टर वन आपका प्रिंट होके आएगा। मतलब पहले पेज पे कवर पेज, उसके पीछे वाला पेज ब्लैंक रहेगा और फिर आपका जो चैप्टर वन है तीसरे पेज से आपका शुरू होगा दोस्तों। ओके, तो अगर आपने इसको हटाना है, आप चाहते हैं इसको, आप इसको वापस सेकंड पेज पे करना चाहते हैं, तो आपने जो लिखा है यहाँ पे सेक्शन ब्रेक जो लिखा हुआ है, आपने यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे डिलीट का बटन प्रेस करना है। तो आप देख सकते हैं अभी आपका सेकंड पेज पे आ चुका है दोस्तों। उसी तरह अगर आप यहाँ से इवन पेज करते हैं तो जो सेकंड पेज है वो सीधा फोर्थ वाले पेज पे चला जाता। ओके दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपका लाइन नंबर जो होता है सभी लाइन पे नंबर देने के लिए होता है। ओके, तो चलो मैं इसको भी हटा देता हूँ कवर पेज को। कवर पेज में आप दोबारा जाए, रिमूव करंट कवर पेज कर दे, हट जाएगा। ओके, तो अगला हमारा यहाँ पे क्या line number जो होता है सभी लाइन पे नंबर देने के लिए होता है। फिलहाल तो अभी यहाँ पे नन है। अगर मैं कंटिन्यूअस पे क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हैं सभी लाइन के आगे हमारे नंबर आ गए, सभी लाइन के आगे नंबर आ गए। ओके, उसके बाद अगला है क्या हमारा, उसके बाद रीस्टार्ट ईच पेज। इसका मतलब है कि जब मेरा एक नया पेज स्टार्ट होगा तो नंबर फिर से क्या हो जाएगा, रीस्टार्ट हो जाएगा। तो जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे छत्तीस है, उसको नेक्स्ट पेज पे सैंतीस अड़तीस, मतलब नंबर जो हमारे कंटिन्यू चल रहे हैं। अगर मैं यहाँ से रीस्टार्ट ईच पेज कर दूँगा तो आप देख सकते हैं कि जब मेरा ये नया पेज स्टार्ट हो गया, मेरा यहाँ से नया पेज स्टार्ट हो गया, तो नंबर मेरा फिर से क्या हो गया, रीस्टार्ट हो गया है। तो ये होता है आपका रीस्टार्ट ईच पेज। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे होता है रीस्टार्ट ईच सेक्शन, मतलब नए सेक्शन से मेरा जो नंबर है वो फिर से रीस्टार्ट हो जाए। तो इसके लिए दोस्तों आपको पहले सेक्शन बनाने होंगे। तो सेक्शन बनाने के लिए मैं क्या करता हूँ, मैंने जैसे चैप्टर टू के आगे क्लिक किया, ब्रेक में गया और यहाँ पे मैंने कॉन्टिन्यूस पे क्लिक किया, तो इसने क्या किया, यहाँ से सेक्शन ब्रेक कर दिया। दोस्तों नेक्स्ट पेज में भी वही होता था, सेक्शन ब्रेक ये भी करता था, बट ये क्या करता था, नेक्स्ट पेज में डाल देता था। बट कंटिन्यूअस क्या करता है, नेक्स्ट पेज में नहीं डालता है, ये वहीं से ही ब्रेक कर देता है। ओके, उसी तरह यहाँ पे जो मेरा जो तीसरा चैप्टर है, इसके भी आगे मैंने क्लिक करके क्या किया, कॉन्टिन्यूअस पे क्लिक किया, तो यहाँ से ये क्या ब्रेक हो चुका है। ओके, तो अब मैं जो है, मैं यहाँ पे मैंने क्लिक किया, चैप्टर वन पे मैंने क्लिक किया। अच्छा ये तो आपका ये नंबर हो ही रखा है। ओके, मैंने चैप्टर टू पे जैसे क्लिक किया और फिर मैंने यहाँ से रीस्टार्ट इस सेक्शन कर दिया, तो आप देख सकते हैं मेरा जो है यहाँ से एक नया सेक्शन स्टार्ट हो चुका है, यहाँ से चैप्टर टू से। तो यहाँ से मेरा नंबर फिर से क्या हो गया, रीस्टार्ट हो गया, मतलब रीस्टार्ट इस सेक्शन, मतलब जब मेरा दूसरा सेक्शन स्टार्ट हुआ तो नंबर यहाँ से क्या हो गया, रीस्टार्ट हो गया। ओके, उसी तरह अगर मैं यहाँ पे भी क्लिक करके रीस्टार्ट इस सेक्शन कर देता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ से जो मेरा नया सेक्शन स्टार्ट हुआ है तो नंबर फिर से यहाँ पे भी रीस्टार्ट हो गया है। ओके दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपका सप्रेस फॉर करंट पैराग्राफ, मतलब अगर आपने किसी करंट पैराग्राफ से जो है लाइन नंबर को हटाना है तो आप उस पैराग्राफ को सिलेक्ट कर लीजिए और यहाँ से सप्रेस फॉर करंट पैराग्राफ पे क्लिक कर दीजिए, तो उस उस पैराग्राफ से जो है लाइन नंबर हट जाएगा। दोबारा इसी पे क्लिक कर देंगे दोस्तों तो जो line number है वो आ जाएगा। जैसे कि सपोज ये जो चैप्टर थ्री है इसके आगे से मेरे को line number हटाना है तो आप सप्रेस पे क्लिक कीजिए तो इसके आगे से line number हट गया। सेम इसी तरह यहाँ पे भी मैंने क्लिक किया और सप्रेस पे क्लिक किया तो इसके आगे से line number हट गया है, यहाँ से भी मैंने हटा दिया। ओके दोस्तों, और बाकी अगर आपने सेक्शन ब्रेक को भी हटाना है तो वही चीज यहाँ पे भी, यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे डिलीट का बटन प्रेस करना है और यहाँ पे इसी तरह यहाँ पे भी मैंने क्लिक किया और डिलीट का बटन यहाँ पे मैंने प्रेस कर दिया। ओके, तो आप देख सकते हैं मेरे सेक्शन ब्रेक यहाँ पे हट चुके हैं। बाकी line number को भी हटाना है तो आप line number में जाए और यहाँ से नन पे आप क्लिक कर दीजिए तो line number हमारे हट चुके हैं दोस्तों। ओके, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपका यहाँ पे hyphenation. hyphenation जो होता है दोस्तों वो हाइफन देने के लिए होता है। जैसे आ, आप जैसे कॉपी में कुछ काम करते हो, एक मिनट यहाँ पे शायद जस्टिफाई ये हो रखा है, पहले तो मैं इसको जस्टिफाई हटाता हूँ। मैं होम में गया, ये आपका शायद ये जस्टिफाई हो रखा है तो इसको अब लेफ्ट में करता हूँ। जैसे दोस्तों आप कॉपी में काम करते हैं तो क्या होता है कि जैसे कोई शब्द है वो यहाँ पे पूरा नहीं आ पा रहा है तो आप क्या करते हैं, आप हाइफन का साइन लगा के आधा अक्षर नीचे लिख देते हैं ना, तो वही चीज होता है hyphenation. जैसे यूअर के बाद यहाँ पे जो डॉक्यूमेंट है, ये जो डॉक्यूमेंट है यहाँ पे ये पूरा नहीं आ पा रहा था, इसलिए क्या हुआ वो नीचे आ गया। मैं चाहता हूँ थोड़ा बहुत भी है डी ओ सी यू तक ही है, बाकी हाइफन का साइन लग के आधा अक्षर नीचे हो जाए कोई बात नहीं। तो फिर उसके लिए आपको hyphenation में जाना है। अभी तो यहाँ पे नन हो रखा है, अगर मैं ऑटोमेटिक पे क्लिक किया तो आप देख सकते हैं सभी के आगे जो है जैसे डॉक्यूमेंट का डी ओ सी यू तक आया, बाकी हाइफन का साइन लग के आधा अक्षर यहाँ पे नीचे हो गया। उसी तरह यहाँ पे गैलरी का जी ए एल तक आया, बाकी हाइफन का साइन लग के आधा अक्षर नीचे हो गया। ओके दोस्तों, हटाना तो फिर आप नन पे क्लिक कर दीजिए, line number हमारे वो hyphenation हमारे हट गए। मैनुअल में क्या है दोस्तों, आपसे पूछता है कि भाई इसको करना है, यस कर दो, यस कर दो। इसमें क्या यस यस करना पड़ता है आपको, एक एक को यस यस करना पड़ेगा, एक एक को यस, किसी को नहीं करना तो आप नो भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे सबको यस यस कर रहा हूँ।
ओके, तो इस सब पे हाइफन हमारे लग गए। ओके, तो अगर आपने एक एक को यस किया, मतलब अगर आपने मैनुअल हाइफन दिया तो फिर आप नन करके हटा नहीं सकते। हटाने के लिए भी अब मैनुअली हटाना होगा। यहाँ पे क्लिक कीजिए, बैक स्पेस का बटन दबाए, यहाँ पे भी क्लिक कीजिए, बैक स्पेस का बटन दबाए, यहाँ पे भी क्लिक कीजिए और बैक स्पेस का बटन दबाए। तो इसी तरह एक एक करके सबको हटाना होगा। तो दोस्तों कहने का मतलब अगर आपने ऑटोमेटिक कर रखा होता तो फिर आप नन करके हटा सकते थे, लेकिन अगर आपने मैनुअल किया है तो फिर आपको बैक स्पेस से हटाना पड़ेगा दोस्तों। तो आई होप आपको ये तीन ऑप्शंस क्लियर हो गए होंगे, break, line number and hyphenation. तो आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।